मैं भारत को भारती अताकी माननिता के आधार पर फिर से ख़णा करना चाहता हूँ उस काम में लगा हूँ दूसरी हम से क्या गलती हो रही है हमने अपने घर का नाश्टा ऐसा बनाया जो यूरोप और अमेरिका में मजबूरी में खाया जाता मैंने का ना पाव रोटी डबल रोटी बिस्केट अब हमने घर में शौक से लाना शुरू किया ज्यादा तर घरों में ब्रेड पकोड़े नाश्टे में मैं देखता हूँ या ब्रेड का कोई न कोई प्रपरेशन नाश्टे में मिलता है पूछो कहते हैं बहुत इजी है इजी तो इटली भी है सावर भी है उत्तपम भी है रसम भी है दोसा भी है और हलुआ से ज्यादा इजी कोई चीज नहीं सबसे सुरक्षित स सबसे पॉष्टिक हलुआ के बारे में आप जानते हैं मेरे पास कोई ऐसा पेशेंट आ जाए जो ऑपरेशन करा के आया हो अभी घंटे पर पहले मैं उसको कह सकता हूं कि घी का हलुआ खालो इतना सुरक्षित है उस पेशेंट को रोटी नहीं खिलाई जा सकती दाल नहीं खिलाई जा सकती चावल नहीं खिलाई जा सकता कम से कम पंदर दिन लेकिन मैं उसको ये जरूर कह देता हूं कि ऑपरेशन खतम होते ही जैसे ही होश आये हलुआ बना के खिला देना देशी गाय क क्योंकि वह हीलिंग में बहुत मदद करता है तो हल्वा से जादा तो कोई भी हमारे पास डिश नहीं है जो पांच मिनट में बन सके लेकिन वहलुआ गाया भोरा है दीरे दीरे पाव रोटी आ गई डबल रोटी आ गई बिस्किट आ गया घर में नूडल्स आ गए और सबेरे के नाष्टे में ये जरूर है और आयुर्वेद कहता है कि सबेरे का नाष्टा ही सबसे जादा मजबूत होना चाहिए उसी में भर पेठम पाव रोटी डबल रोटी खिला रहा है कभी-कभी बच्चों का बहाना बना देते हैं जी खाते नहीं हो आपने खेलाने की आदत न ही बढ़ेगी कब जियत बढ़ेगी तो शरीर की बीमारियां बढ़ने वाली है एक सो तीन बीमारियां होती है ये ध्यान रखेगे आज मेरे पास सुविधा नहीं है अगर एलसीडी प्रोजेक्टर होता तो मैं आपको दिखाता कि जब आप ये खाते हैं ना मैंने इसमें बहुत सुंदर स्लाइट्स बनाई होगी है कि जैसे पाव रोटी खाते हैं तो अंदर क्या होता है पेट में जाने को डबल रोटी खाने के बाद क्या होता है बिस्किट खाने के बाद क्या होता है चावमीन और नूडल्स खाने के बाद पेट में क्या होता है कैसे कैसे वो चोटी सी बिंती है कि अगर आप स्वस्त रहना चाहते हैं तंदुरस्त रहना चाहते हैं तो अपने जीवन में अश्टांग हिर्दे के दिये हुए सूत्रों का पालन करें उनमें पहला सूत्र मैंने बताया फ्रिज में रखा हुआ कुछ ना खाए ना कुछ पिए फिर आप बोलेंगे जी कि क्या खाएं क्या पी जो चीज फ्रिज में नहीं रखी हो और जिसको पवन इसपर्ष भरपूर हुआ हो और जिसको सूरी का प्रकाश भी मिल गया हो उसको खाएं मने हर चीज ताजा बनाके खाएं फ्रिज में रखी हुई मत खाएं फ्रिज में दूद इनको बाहर ही रखिए ना